बेंगलोर राज्य में भविष्य निधि राशि निकालने के लिए नियमों के खिलाफ जारी आंदोलन मंगलवार को और हिंसक हो गया। प्रदर्शनकारियों ने जगह जगह पर कई वाहनों को आग के हवाले कर दिया। सूत्रों के अनुसार हिंसक भीड़ ने हेब्बागोडी पुलिस थाने में आग लगाने का भी प्रयास किया, जिस पर पुलिस ने आत्मरक्षा के लिए हवा में फायरिंग की। वहीं हवाई फायरिंग में एक छात्रा समेत नौ लोग घायल हुए हैं। दरअसल भविष्य निधि राशि निकालने के नए नियमों के खिलाफ हजारों की संख्या में कामगारों ने सोमवार को अचानक होसुर रोड पर रास्ता रोको आंदोलन शुरू कर दिया। वहीं मंगलवार को अपना आंदोलन जारी रखते हुए प्रदर्शनकारियों ने दोनों तरफ से यातायात को बंद कर दिया, जिस कारण यातायात बाधित हो गया। वहीं पुलिस ने आंदोलनकारियों से धरना वापस लेने को कहा, लेकिन इसी दौरान आंदोलनकारियों में से किसी ने पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया, जिससे माहौल और तनावपूर्ण हो गया और देखते ही देखते हिंसा और भड़क उठी। Bureau report, Dehradun.